Hi I am Akanksha Awasthi और आप लोग देख रहे हैं Bhojpuri Baten. Bhojpuri बातें के दर्शकों के लिए मेरा ढेर सारा सा प्यार उनके लिए।
नमस्कार दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम, सलाम सभी लोगों को। राष्ट्रीय कलाकार महासंघ संगठन के सभी मेंबर की ओर से, कार्यकर्ताओं की ओर से आप सभी लोगों को हार्दिक इस्तकबाल, नमस्कार, सलाम और प्रणाम। मैं मोहम्मद Akhlaq Khan, राष्ट्रीय कलाकार महासंघ संगठन। लाइव आ रहे हैं फेसबुक पे, थोड़ा देखिए, उसके बाद हम लोग बात करेंगे राष्ट्रीय कलाकार महासंघ के पेज से, ठीक है दोस्तों। नमस्कार, प्रणाम है, सलाम है। मैं फिर से करता हूँ, कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से मैं आपसे नेटवर्किंग दूर हो गई थी। आप सभी साथियों से आज हमें पहचान मिली है और मैं समझता हूँ कि बहुत लोग ऐसे हैं जो भोजपुरी से जी रहे हैं, खा रहे हैं, लेकिन उन्हें ज़रा सी भी चिंता नहीं है कि भोजपुरी भाषा को, भोजपुरी गीत संगीत को किस तरीके से बर्बाद कर रहे हैं। मैं चाहूँगा, मैं इस विषय पे लाइव आया हूँ, बड़ी दुखी हूँ। सुनते तो बहुत पहले से आ रहा हूँ मेरे दोस्त, लेकिन हमारे बस की बात नहीं है कि हम किसी को भी जो बोलेंगे वो सुन लेगा और हम सभी से झगड़। आप लोग प्लीज़ शेयर करें और जुड़ें। मैं अब अपनी गाड़ी में बैठने जा रहा हूँ, बैठ कर या सुकून से मैं आपसे लाइव बात करूँगा, क्योंकि प्रॉब्लम हो रही थी घर में, नेटवर्क का प्रॉब्लम, और बार बार सर्च कर रहा था, रिकनेक्ट हो जा रहा था। इसलिए आपसे हम पूरी तरीके से आप सभी साथियों से आग्रह करूंगा कि आप लोग प्लीज़ आप लोग शेयर करें, शेयर करते रहें, ताकि हम भोजपुरी की अश्लीलता पर आपसे अपनी विचार को कुछ रख सकें। क्योंकि राष्ट्रीय, मैं गाड़ी में बैठ गया, राष्ट्रीय कलाकार महासंघ का ये लास्ट विकल्प मुझे लगा कि अब इसके सिवा अब कोई विकल्प नहीं है। ऐसे तो मैंने तूफानी लाल यादव का गाना अश्लील बहुत पहले से देख रहा हूँ, अश्लील वीडियो देख रहा हूँ, लेकिन पहले संगठन बनी नहीं थी। दूसरी बात कि मैं व्यक्तिगत रूप से किसी को भी अश्लील गाने में एक तूफानी लाल यादव ही नहीं है, बल्कि बहुत है जिनका मैं नाम नहीं ले सकता, बहुत सारे हैं, यहाँ तक कि सुपरस्टार लोग भी हैं, उसमें बड़े बड़े स्टार खेसारी जी भी आ जाते हैं, पवन जी भी आ जाते हैं, माने विभिन्न विभिन्न तरह के जो गायक हैं, संगीत से रिलेटेड हैं, भोजपुरी गाने वाले गायिका लोग भी बहुत हैं। आज अंतरा सिंह, प्रियंका और तूफानी लाल यादव की जहाँ तक बात हो रही है, तो ये अंतरा सिंह, प्रियंका और तूफानी लाल का पर्सनल मामला के लेकर के मैं लाइव नहीं आया हूँ। मैं लाइव आया हूँ इसलिए कि भोजपुरी को बर्बाद क्यों किया जा रहा है। भोजपुरी संगीत से जुड़ने वाले आगे आने वाली पीढ़ियों को, नस्लों को ये क्यों बर्बाद करना चाहते हैं? मेरा कहना का यह मतलब है, अगर किसी से व्यक्तिगत दुश्मनी है, अगर मैं संगीत से जुड़ा हूँ, मेरे से किसी को व्यक्तिगत दुश्मनी है तो मुझसे निपटे ना, बल्कि गीत संगीत के माध्यम से, भोजपुरी गीत संगीत के माध्यम से किसी को भी अश्लील गाना गाकर गाली देना, उसके ए, ए, साथ अभद्रपना बरतना, ये कतई उचित नहीं है। इसलिए संगठन का ये एक्शन हुआ है कि तूफानी लाल यादव पर ये एक्शन पुरजोर, और एक राज्य से नहीं, आपको मालूम है कि राष्ट्रीय कलाकार महासंघ बारह राज्य से चल रही है और हर जगह अपनी संगठन है और सब जगह से इन पर एफ I R कराऊंगा, क्योंकि ये भोजपुरी को बर्बाद करने की कोशिश किया है और इनको ऐसा लगता है कि इनके इनको कोई कुछ कर ही नहीं सकता, ये किसी को भी गाली दे देंगे। वो भी एक महिला गायक है, वो भी अश्लील गाई है, अंतरा सिंह इसके पहले भी गाई है, मैंने सुना, लेकिन उस पर एक्शन इसलिए नहीं कि हमारे पास एविडेंस नहीं था, प्रूफ नहीं था, और इतना बर्दाश्त से फाज मैंने सर से ऊपर से पानी अब जा रहा है। तो इसके लिए राष्ट्रीय कलाकार महासंघ हमने फ़ोन पे बैठक इतना जल्दी हम नहीं कर सके, क्योंकि फ़ोन पे हमने राष्ट्रीय अध्यक्ष सचिव हमारे सरफराज साहब दिल्ली हैं, उनसे मैंने बात किया, राजन भाई गोरखपुर उनसे भी बात किया, आ, आ, हमारे पटना के कुछ और भी मेंबर हैं, बादल जी हैं, इन लोगों से बात करके मैंने ये निर्णय लिया कि कल वकील को मैंने फ़ोन किया और कल जो है तैयार कर करके पेपर तैयार कर करके राष्ट्रीय कलाकार महासंघ संगठन उन पर एफ I R करेगी। और आज के बाद जितने भी लोक गायक गायिका हैं या लिखने वाले हैं, और एक, एक तूफानी लाल यादव पे ही एफ I R नहीं होगा, एफ I R उस स्टूडियो पर भी होगा जिसने इस तरह की घटिया हरकत किया है, गंदा गाली गवाया है। ये गाली है, ये अश्लीलता, इसको तो कहेंगे ही नहीं, ये तो पूरा पूरी ओपिनियन किसी कलाकार गायिका को टारगेट किया जा रहा है। ठीक है, आपकी दुश्मनी अंतरा सिंह से हो सकती है, आप भी गायक हैं, वो भी गायिका हैं, आप उनसे पर्सनली मामला है, आप निपटिए। कोर्ट का सहारा प्रियंका सिंह, अंतरा सिंह प्रियंका ने लिया है, सही बात है, हर आदमी का लास्ट स्टेप होता है कोर्ट। तो एफआईआर के अंदर से घसीटेंगे आपको इसलिए कि आपने बहुत घटिया और बहुत ही गंदा काम किया है। इससे पूरी भोजपुरी, आपको पता है कितने चैनलों पर भोजपुरी की बदनामी हो रही है, डिबेट चल रहा है। अभी अभी मैंने Bihar झारखंड चैनल पे देख रहा था, विनय बिहारी जी बैठे हैं, कोई लोक गायिका लता, नीतू लता कोई बैठी हैं, कोई ए, कौन नेपाली बैठी हैं साहित्यकार, और एक एलजेपी के विधायक कोई कौन सिंह थे वो बैठ पर प्रदीप की प्रताप सिंह कोई थे, वो बैठ डिबेट हो रहा है, भोजपुरी की कितनी बदनामी हो रही है, भोजपुरी कहाँ चला गया आप लोगों के वजह से, ये कभी आप लोगों ने नहीं सुना। सोचा मैं भी भोजपुरी से हूँ, मैं भी आज जो जी रहा हूँ, खा रहा हूँ या आपसे बात कर रहा हूँ, इसमें सबसे बड़ा श्रेय भोजपुरी का है। लेकिन भोजपुरी को आपने ऐसे ऐसे जैसे कुत्ते किसी मांस के लोथड़े को नोचते हैं और खाते हैं, वैसे आप लोगों ने भोजपुरी संगीत और गीत संगीत को कर दिया है। इसलिए मोहम्मद Akhlaq Khan का ये चैलेंज है और मुझे गा, गायकी और प्रोग्राम और कलाकारी का चिंता नहीं है। जिसको चिंता है उसको होना चाहिए ये कि हाँ, अश्लील गाने से और परोसने से समाज में किस तरीके हमारी बदनामी हो रही है। इसमें सिर्फ मैं अकेला नहीं हूँ, आप अकेले नहीं हैं, पूरी Bhojpuri सिर्फ देश में नहीं, पूरी भोजपुरी भाषा पूरी दुनिया में मानी जानी मानी और भाषा है, आपको ये मालूम होना चाहिए। लेकिन कुछ चंद घटिया इंसान के लो, लोगों ने इस Bhojpuri को ऐसा बर्बाद कर दिया, इधर दो चार दो तीन सालों में ऐसा कर दिया कि जैसे लग क्या लग रहा है कि मैं क्या कर दूं। लेकिन बस की बात नहीं है दोस्तों। मैं सभी से आपसे आग्रह करूंगा कि जितने अश्लील Bhojpuri अगर आपको कोई गवाता है या गाता है या किसको स्टूडियो में रिकॉर्ड होता है, उसका एविडेंस, उसका किसी तरीके से वीडियो मोबाइल में बना करके आप मुझे दें। फिर देखिए कि राष्ट्रीय कलाकार महासंघ में कितना दम है और उनकी कितनी औकात है कि वो अश्लील गवाएंगे और अश्लील गाने वाले गाएंगे और लिखने वाले लिखेंगे। मैं चैलेंज के साथ मोहम्मद Akhlaq Khan आपको चैलेंज करता हूँ। आपको पता होना चाहिए कि मैं किसी से डरता नहीं, क्योंकि कोर्ट और कानून से बढ़ के कोई नहीं है। आपको मालूम होना चाहिए कि ये अश्लील आप खाओ ना, पर्सनली खाओ अश्लील गाना, खूब सुनो अश्लील गाना, कौन रोकता है। लेकिन आप एक कलाकार होकर करके सारे कलाकार को आप बर्बाद करोगे, बदनाम करोगे। ऐसा नहीं है कि Bhojpuri में गाने वाले लिखने वाले सारे के सारे लोग बदना अश्लील लिखते हैं, अश्लील गाते हैं। ठीक है, पहले किसी ने लिखा, इसके पहले भी चल रहा था, लेकिन अब ऐसा मत कर दो कि एकदम Bhojpuri कहीं का रहे ही नहीं। यही इन लोगों ये लोग करना चाहते हैं। अगर आपको अंतरा सिंह प्रियंका को तूफानी लाल यादव गाली ही देना था तो आप पर्सनली उनको फ़ोन लगा के गाली दे देते। ये गाना गा कर करके, वीडियो बना कर करके, और उनका आरोप है कि मैं गाना दूसरा गाई, उस पर वो डबिंग दूसरे तरीके से उसमें जोड़ करके आगे का लाइन बना करके गवाया, और वो स्टूडियो वाला जो जहीं का है, मैं उसका भी पूरा डिटेल्स निकाल रहा हूँ, कल उसके उस पर भी केस होगा। और जितने जो इसमें एक्टर हैं, एक्ट्रेस हैं, सारा का डिटेल्स निकाल करके जो जो इस वीडियो को देखे हैं, आप लोग जानते हैं वो एक्ट्रेस कौन है, वो कोरियोग्राफर कौन है, तो सबका आप हमें दीजिए, वो सब पे एफ आई आर होगा। एक तूफानी लाल यादव पे ही नहीं होगा, उसमें जितने लोग की भागीदारी है वो सब पे एफ आई आर होगा। और ये लोग से संगठन लड़ेगा, ये व्यक्तिगत प्रियंका सिंह नहीं लड़ेंगी, ये अंतरा सिंह प्रियंका का मामला ही नहीं, अंतरा सिंह प्रियंका से मतलब ही नहीं, हमारी बात भी नहीं हुई है। मैं न्यूज़ देखा हूँ और खून खौल गया है, क्योंकि आज Akhlaq Khan अगर बोल रहा है, खा रहा है, जी रहा है, तो वो Bhojpuri का then है। मैं मगह का हूँ, मैं मगहिया इंसान हूँ, मैं अरवल जिला मेरा पैतृक स्थान है, मखलीलपुर पखरपुर पंचायत मेरा गांव, मेरा घर है। अरवल जिला जहानाबाद का नाम सुने होंगे आप लोग, लेकिन औरंगाबाद जिला में भी मकान है, हसपुरा थाना में। मेरा ननिहाल में हम लोग घर आज बीस साल से बनाए, ननिहाल में भी है हमारा घर, हसपुरा बाजार में, और ददिहाल में भी हमारा है। मैं वहाँ का, लेकिन मेरा कर्म भूमि जन्मभूमि अरवल रहा, ननिहाल हसपुरा सलेमपुर रहा, लेकिन हमारा कर्म भूमि आरा है। और आरा के बदौलत, Bhojpuri के बदौलत Akhlaq Khan को एक पहचान मिली है पूरी दुनिया में। मैं बेंजो बजा बजा के आज आप लोगों से कुछ लोग जानते होंगे, कुछ लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन खून खौल गया है इस तरह की घटना को देख कर करके। अरे कहाँ ले जाओगे आप लोग Bhojpuri को? शर्म करो और जितने लोग Bhojpuri से रिलेटेड हो आप इसका बहिष्कार करो और राष्ट्रीय कलाकार महासंघ के पेज पे लिखो अपना अपना नंबर, मोबाइल नंबर मुझे दो, ताकि वो चीज़ मैं जज के सामने पेश कर सकूं कि हाँ इस इस तरह की घटना पर नया कानून बनना चाहिए। अश्लील गाने और बजाने और लिखने वाले तक पर, रिकॉर्ड करने वाले तक पर, और जितने इसमें मॉडल कोरियोग्राफर काम करेंगे, कैमरामैन का जितने लोग हैं सब पर। और आपको मालूम होगा अभी हाल फिलहाल में लखनऊ में आपने देखा होगा कि कैसे चार लोग भीतर गए थे जो सांप्रदायिक ताकत को झगड़ा बढ़ाना चाह रहे थे ये गाना गा कर करके, जो आपको ये ये आपने सुना होगा, देखा भी होगा, टीवी पर न्यूज़ चल रहा था अभी हाल में। तो एसपी साहब ने, लखनऊ के एसपी ने कैसा कार्रवाई किया, सबको भीतर, सब जेल में है। और यही काम राष्ट्रीय कलाकार महासंघ Bihar में करेगी, सबको भीतर ठूसेगी। आप देख लीजिए, मात्र दो से तीन दिन अभी हमारा, कल से इस पे मैं लग गया, अभी वकील से मैंने बात किया है, कल सुबह से इसका सब पेपर तैयार होने लगेगा और सब जगह कोर्ट में जाएगा। सिर्फ Bihar में नहीं, हम दिल्ली से भी इसमें केस करेंगे, महाराष्ट्र से भी केस करवाएंगे, राजस्थान से केस करवाएंगे। नहीं करवाया तो मोहम्मद Akhlaq Khan नाम नहीं, राष्ट्रीय कलाकार महासंघ संगठन नहीं, मैं आपसे वादा करता हूँ। क्योंकि हद से हथियार ये लोग कर दिया, जिस जे मैंने इतना बर्बाद कर दिया कि अब सहन से ज़्यादा है। क्योंकि हमारे आने वाली पीढ़ी Bhojpuri में जो जो नए नए उभरते कलाकार हैं, गरीब कलाकार हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, इनकी पीढ़ी को इन इन कुत्तों ने बर्बाद कर दिया, बर्बाद कर रहे हैं। आने वाली पीढ़ी कैसे डेवलप करेगी Bhojpuri में, मुझे ये बताइए। आने वाले कैसे कोई नया कलाकार जन्म लेगा, आने वाले कैसे कोई नया कलाकार को कोई पद प्रतिष्ठा मिलेगा? इन लोगों ने क्या यहीं तक, इन लोगों तक ही सीमित है? क्या Pawan Singh, क्या राकेश मिश्रा, क्या Khesari Lal Yadav, क्या मनोज तिवारी, क्या Ravi Kishan, क्या Nirahua, क्या दीपक दिलदार, जितने भी हैं, प्रमोद प्रेमी हैं, चाहे ये आपका तूफानी लाल यादव है, भिन्न भिन्न तरह के अजीता, दुनिया के जितने कलाकार क्या अब जो इस्टेब्लिश्ड हो गए बस इन्हीं तक सीमित है Bhojpuri? नहीं, Bhojpuri को ऐसा हम हम और आपको बनाना है कि आने वाली पीढ़ी, हो सकता है आज हमारे पवन जी स्टार हैं, खेसारी जी स्टार हैं, कल फिर दूसरा कोई स्टार पैदा लेगा। कब पैदा लेगा? जब हम अच्छी चीज़ को देंगे, अच्छा चीज़ को सुनाएंगे। हम ये ऐसे करेंगे, क्या पूरे टीवी पर, पूरे चैनलों पर थू थू हो रहा है Bhojpuri का, थू थू हो रहा है, खून खौल गया, आंख से आंसू बह रही है। आप लोग कहाँ लेके चले गए?
मैंने संगठन बनाया है सिर्फ भोजपुरी के लिए नहीं दोस्तों, संगीत का ये संगठन है, राष्ट्रीय कलाकार महासंघ का संगठन है। इसमें सिर्फ व्यक्तिगत भोजपुरी की बात नहीं, लेकिन मैं भोजपुरी से जुड़ा हूँ और ये मामला भोजपुरी का है, भोजपुरी की अस्मिता को बर्बाद करने की है, भोजपुरी की संस्कृति और खुशबू को बर्बाद करने के, के ये लोग तुले पड़े हैं। आज से नहीं, तूफानी लाल यादव का तो मैं वीडियो और गाना आज से मैं नहीं देख रहा, कब से देख रहा, लेकिन मैं सोचा कि चलो भाई वो बनाता, देखने वाले देखते हैं, चलो जिसको जिसको है। लेकिन आज एक व्यक्तिगत इतना गंदा गाली जो मैंने कभी सुना नहीं, वो गाली सुना, कलेजा कुहड़ गया, रो पड़े हम कि इतना ऐसा भी होता है, ये लोग कैसे कलाकार हैं, इसको कलाकार कहते हैं, ये लोग कलहकार हैं, ये कलाकार के नाम पे कलहकार इसको बोल सकते हैं आप। ये कला है जिसमें कि आदमी को बर्बाद, संगीत को इन लोगों ने सरातल में धरती में गाड़ दिया, इन लोगों ने ख़त्म कर दिया। और बहुत बहुत जल्द आप देखिए, कल से अब शुरू होता है राष्ट्रीय कलाकार महासंघ का मुहिम, बर्दाश्त से फाजल कर दिया आप लोगों ने। और जो जो भाई असली लिख रहे हैं गाना या पहले जिसने भी जो कर दिया उसको हटाइए, अपने चैनल से डिलीट कीजिए, उसको रिमूव कीजिए और नई दुनिया में अब कोई गाते हैं गाइए, उसका प्रतीक दीजिए, तर्क दीजिए कि हमने ये चीज़ पे क्या चीज़ पे लिखा। लेकिन ओपन भोजपुरी संगीत से गाए, हिंदी संगीत से गाते तुम गाना, तब समझ में आता तुमको। भोजपुरी को समझ क्या लिए हो कि भोजपुरी का तुम्हारे बाप का जागीर है, हैं? भोजपुरी भाषा किसी के बाप के जागीर है कि जो मन में आएगा भोजपुरी में तुम भोजपुरी लैंग्वेज को कर। यही कारण है कि आठवीं सूची में भोजपुरी को शामिल नहीं किया जा रहा है। ऐसे ही कुत्ते कुत्ते लोग जो है ना, ऐसे गाने वाले और लिखने वाले और रिकॉर्ड करने वाले, इन कुत्तों के वजह से ही भोजपुरी को आठवीं सूची में शामिल नहीं किया जा रहा है। सबसे ज़्यादा पूरे देश पूरी दुनिया में भोजपुरी भाषा सुनने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। लेकिन हमारी कहाँ है, कहाँ है हमारी जगह, ये खुद सोचो। तेलुगु से मिला लो अपनी भाषा को, देखो कितना कम श्रोता और कितनी महंगी फिल्म बनती है, क्या आपको मालूम नहीं है? लेकिन भोजपुरी के श्रोता कितने हैं, कितने करोड़ों में हैं, लेकिन आपकी फिल्म कितनी में बनती है, एक से डेढ़ करोड़ में आप सीमित हो। कभी इसने कभी इस चीज़ पे सोचा कि आखिर क्यों, आखिर क्यों? यही सब कारण है कि आप बस वहीं तक सीमित हो। इसलिए संजीत भाई फ़ोन कर रहे हैं, वो जो भी हैं पूरा डिटेल्स निकल रहा है। संगीत भाई, संजीत भाई आप फ़ोन कर रहे थे, मैं आपको कॉल करता हूँ, अगर आप लाइव देख रहे हैं तो मैं पर्सनली आपसे बात करूंगा। और मैं किसी पर्सनली आज तूफानी लाल यादव को मैं स्पेशल टारगेट इसलिए कर रहा हूं कि इसने नाम पकड़ करके और गाली गा रहा है।
गाली दे रहा है, वो भी गीत संगीत के माध्यम से। तुमको गाली देना था, तुम डायरेक्ट प्रियंका सिंह को, अंतरा सिंह प्रियंका से लड़ो, तुम्हारा व्यक्तिगत लड़ाई है उससे लड़ो। अगर अंतरा सिंह प्रियंका राष्ट्रीय कलाकार महासंघ केस करेगी कि अगर आवेदन देगी तो उसमें हम अपना हाथ हस्तक्षेप करेंगे, नहीं तो क्या जरूरत लगा हुआ है। लेकिन आज अंतरा सिंह प्रियंका से हमारी कोई बात भी नहीं है, मैं उसका पक्ष से नहीं आया हूँ। अंतरा सिंह प्रियंका सिंह की दूध की धूली नहीं है, बहुत गा, गाना गाई है, तो जस करनी तस भोग विधाता, कर, कर्म की आप क्यों पछताता। इसका कहीं ना कहीं श्रेय इनको मिला है, सबक मिला है। ऐसा नहीं है कि अंतरा सिंह प्रियंका जी नहीं गाई है अश्लील गाना, इनका भी इसके पहले मैंने एक गाली सुना, उस समय भी लगा कि इनको मैं फ़ोन करूं, लेकिन मैं सोचा कि चलो व्यक्तिगत इन लोगों को यही पसंद है, जब अपनी प्रतिष्ठा से मतलब ही इन लोगों को नहीं है, जब इन लोगों को यही इतना ही में लगता है कि हम सुपरस्टार बन जाएंगे तो करने दो। हमारे संगठन में ये चर्चा हुई थी, लेकिन मैंने इसको नहीं उठाया। लेकिन अब इतना ना ऐसे कर दिया कि अब एकदम नाम पकड़ पकड़ करके स्पेशल अब किसी पर एक और लड़का ने उसके पहले गा, गाली गाया है, उसका भी है, लेकिन अब सर से पानी ऊपर हो गया इतना तक कि अब ऑडियो एकदम ओपन किसी के नाम पकड़ करके भोजपुरी संगीत के संगीत में कंपोजिशन में गा कर कर करके भोजपुरी भाषा में गा कर करके पूरी भोजपुरी जगत को इसने शर्मसार कर दिया। क्या ये सही, ये, ये मैं गलत बोल रहा हूँ? मैं किसी तूफानी लाल यादव का नाम ले रहा हूँ तो क्या मैं गलत ले रहा हूँ? क्या इस पे एफ आई आर नहीं होना चाहिए? सब कलाकार मिल करके एफ I R हो। एफ I R करने में मात्र आपका दो रुपया का कागज खर्च होगा और पचास पैसे का लीड लीड पेन, इससे ज़्यादा खर्च नहीं होता है। लिखो, लिख कर करके और अपना आप हमारे इस पे कमेंट पे लिखो, आप अपना अपना अगर नहीं कुछ कर सकते हो तो ये कमेंट बॉक्स में आवेदन करो, मैं इसको निकालूंगा, प्रिंट निकालूंगा और प्रिंट निकाल करके मैं कोर्ट में पेश करूंगा। आप अगर चाहते हो कि भोजपुरी से अश्लीलता खत्म हो जाए, मिट जाए, आप अपना नंबर, अपना अपना मोबाइल नंबर, नाम, पता आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और लिख कर करके ये अपनी अपनी राय लिखिए कि हाँ आप क्या चाहते हैं। क्या इसी तरीके से हम आपको गाली दें भोजपुरी गाना में, गाना बजाना कर करके आप हमको गाली दें, पूरी भोजपुरी जगत को बर्बाद कर दें, बदनाम कर दें, कहीं सुनने लायक नहीं, कहीं हम बैठने लायक नहीं। भोजपुरी का नाम सुनता है कोई, सुनता है कि भोजपुरी गाने, अच्छा अच्छा भोजपुरी गाने वाले हो, आपको उसी कैटेगरीज में वो पहुंचा देता है, सी ग्रेड में नीचे चले आते हो। आप खूब अच्छा गाने वाले हो भोजपुरी, लेकिन इन लोगों के वजह से भोजपुरी जैसे ही किसी से बोलोगे शर्म आने लगी है भोजपुरी कि हम भोजपुरी कंपोज करते हैं या भोजपुरी ज़्यादा गवाते हैं। आखिर आज पटना में या बम्बई में अगर technician, technical artist, junior artist, cameraman, director लोग जिंदा अगर है तो वो भोजपुरी भाषा है, याद रखना। सबसे ज़्यादा भोजपुरी श्रोता और भोजपुरी में काम, भोजपुरी में फिल्म, भोजपुरी में एल्बम बन रही है, लेकिन इसकी चिंता इन कुत्तों को नहीं है।
इन कुत्तों को नहीं है, इनको क्या मतलब है। और इतना शेयर करो कि ये बाइट जो मैं बोल रहा हूँ ये तूफानी लाल यादव तक जाए, और जित जो भी उनके सहयोगी हैं, प्रेमी हैं, उनसे भी मैं आग्रह करूंगा कि ये मेरी डिबेट, ये बात उन तक पहुंचा दीजिए, उनको सूचना रात में मिल जाए। और किसी को बात व्यक्तिगत करना होगा तो मेरे इस पे मोबाइल नंबर है नाइन फोर वाला, वो डायरेक्ट मेरा है, मैं खुद उठाता हूँ, मेरा कोई नौकर वोकर नहीं, मैं बहुत बड़ा आदमी नहीं हूँ कि मैं ये रखता हूँ और सेक्रेटरी रखता हूँ, मैं खुद बात करता हूँ। और इस नंबर पे जिनको भी जो आपत्ति होगी ना, दिक्कत होगा, वो हमसे आप बात कर सकते हैं। जिनको सहानुभूति देनी होगी, जिनको गाली देनी होगी, वो आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मैं आपसे बात करने के लिए तैयार हूँ और एफ आई आर करने के लिए तैयार हूँ। याद कीजिएगा, कल से आप लोगों का उल्टी गिनती शुरू कर दिया Akhlaq Khan ने, और जितना दम होगा, जितना पावर होगा, Akhlaq Khan पे लगा के देख लेना। शरीर मिट जाएगा लेकिन सोच नहीं मिटा सकते हो Akhlaq Khan का, याद रखना। एक एक लाख को मिटाओगे, दूसरा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, पैदा कर दिया हूँ। राष्ट्रीय कलाकार महासंघ संगठन बना करके एक एक लाख नहीं, अनेक एक लाख पैदा कर दिया हूँ। गोलू पांडे जैसा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, चिंटू मिश्रा जैसा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, चिंटू सिंह जैसा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, बल्लू सिंह जैसा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, समुंदर सिंह जैसा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, गोरखपुर से राजन राजन खान जैसा एक लाख पैदा कर दिया हूँ, बबलू तिवारी कुशीनगर, ऐसे ऐसे एक लाख को पैदा कर दिया हूँ। विंध्याचल नगरी से पंकज अ, पंकज अंगराही लिखते हैं, उनको पैदा कर दिया हूँ। राष्ट्रीय कलाकार महासंघ एक एक लाख नहीं, अनेक एक लाख मिल के चला रहा है। तुम लोगों का धज्जिया अगर नहीं उड़ा दिया तो Akhlaq Khan नाम नहीं, राष्ट्रीय कलाकार महासंघ नाम नहीं। तुम लोग को वो इतना मार पिटवाएंगे, इतना मार कि तुम लोग का चर्बी अगर नहीं पस गया तो Akhlaq Khan नाम नहीं, याद रखना। आज मेरा कलेजा रो रहा है क्योंकि आज Akhlaq Khan जो है वो भोजपुरी भाषा से है, भोजपुरी से मुझे ये पहचान मिली है। मैं एक बेंजो बजाने वाला इंसान भोजपुरी में गा गा करके, बजा बजा कर करके, और आज इतना है, आंख से आंसू बहता कुत्ते हरामी लोग तुम लोगों के वजह से। आज मेरा दिल रो रहा है, मेरी आंखें रो रही है। मैं घर में नेटवर्क प्रॉब्लम था, मैं आज हमको तुमने गाली नहीं दिया, लेकिन पूरे हमारे भोजपुरी को बदनाम कर दिया, भोजपुरी को गाली दिया है तुमने। तूफानी लाल यादव, तुमको कभी नहीं बख्शाइश होगा, याद रखना। और तुम तुम सोचते हो कि हम बहुत बड़ा स्टार बन जाएंगे, अरे तुम्हारा तो वो हाल होगा कि तुमको कुत्ता तक नहीं पूछेगा। तुम कुत्ता हो, तुम कुत्ता भी तुमको नहीं पूछेगा, याद रखना। कुत्तों की नगरी में सोचते हो कि तुम शेर बनोगे, Akhlaq Khan से आकर करके जितना तुम्हारा गुंडा और जितना जो तुम्हारा लड़ने वाला फरियाने वाला, Akhlaq Khan से आके फरियाला, जिस दिन अपनी औकात पे आ गए तो तुम्हारा औकात पे तो अब आ गए, याद रखना। राष्ट्रीय कलाकार महासंघ तुम्हारा ऐसा जांच करेगा ना कि तुमको अभी पूरा जितना भी तुम्हारा यूट्यूब पे अश्लील गाना है सबको उठा करके सबका दिखा करके जज के सामने पेश करेगा राष्ट्रीय कलाकार महासंघ, याद रखना। तुमको हम दिखाते हैं कि कैसे अश्लील गाया जाता है।
तुमको अश्लील गाना था, तुम गाते, तुम गाना के भोजपुरी गाना के माध्यम से क्यों गाए? तुमको अंतरा सिंह प्रियंका से दुश्मनी था, उसके साथ तुम दुश्मनी करते। किसी कलाकार को मेरे साथ व्यक्तिगत दुश्मनी है, तुम मेरे साथ करो, हमसे हम, हमसे लड़ो, हम तुमसे लड़े, लेन देन है, किसी तरह का कोई रंजिश है, उसको सार्वजनिक तरीके से संगीत के माध्यम से, भी भोजपुरी भाषा के माध्यम से किसी को गाली दे रहे हो, इससे इससे हमारा पूरा भोजपुरी पूरे चैनल पे थू थू हो रही है, पूरे भोजपुरी का डिबेट हो रहा है, पूरे भोजपुरी चैनल पे भोजपुरी का तौहीन हो रही है। बताइए, इसमें हमारी और आपकी भूमिका है। मित्रों, मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि इस पेज को लाइक करें, फॉलो करें और लोगों तक पहुंचाएं। इस हमारी बात को इतना पहुंचाएं कि भोजपुरी के हर एक एक लोगों तक जानी चाहिए। ये हमारी अस्मिता, हमारी भोजपुरी संस्कृति, भोजपुरी भाषा का सवाल है। ये व्यक्तिगत तूफानी लाल, अंतरा सिंह प्रियंका और मोहम्मद Akhlaq Khan और किसी व्यक्तिगत रिलेटेड ये बात नहीं है। ये बात है कि आखिर क्यों भोजपुरी में ही गा करके किसी को गाली बक्का जाता है। सवाल यहाँ है, सवाल यहाँ है कि भोजपुरी गीत संगीत वाले ही स्टूडियो में क्यों रिकॉर्ड होता है इतनी गंदी गंदी गालियां, आखिर क्यों? कभी मजहब के नाम पे, कभी धर्म के नाम पे, कभी व्यक्तिगत किसी के नाम पे, किसी व्यक्तिगत किसी को भोजपुरी में क्यों होता है? मैं पूछना चाहता हूं ऐसे हरामी और कुत्तों से जो लिखते हैं और जो गवाते हैं। और ऐसे स्टूडियो वाले से स्टूडियो मेरे पास भी है, आज ऐसे मैं नहीं, मेरा पहले भी आपने देखा होगा कि मैंने लाखों रुपया देने के लिए भी तैयार, उसको भी मैंने भगा दिया स्टूडियो से, नहीं गवाया। तो ऐसे हर स्टूडियो वाले को आपको भी आगे आना होगा। और मैं सभी लोगों से आग्रह करूंगा कि आप लोग इस इस मुहिम में आप मेरे साथ आइए, अश्लीलता को मिटाइए। और अश्लीलता अगर मिलेगी तो हमारी कहीं ना कहीं आने वाली आगे वाली पीढ़ी। आज पटना में मुझे बताइए, Bihar के पटना में हमें लगता है कि पटना शहर में सैकड़ों स्टूडियो हैं, और जितने स्टूडियो हैं उनको हमको बताइए, कोई एक, एक स्टूडियो का नाम बता दीजिए जिसमें भोजपुरी रिकॉर्ड नहीं होता हो। एक स्टूडियो का नाम बता दीजिए जो स्टूडियो भोजपुरी से जिंदा ना हो। कितने स्टूडियो में हिंदी सिर्फ रिकॉर्ड होता है, मुझे बताइए आप लोग, कितने स्टूडियो में? कोई ऐसा स्टूडियो नहीं है जिसमें भोजपुरी की रिकॉर्डिंग नहीं होती है। लेकिन हम चंद पैसों के लिए, हजार रुपए के लिए, पांच हजार रुपए के लिए इन कुत्तों को गाली तक गवा देते हैं। उसमें हमारी सबसे बड़ी भूमिका है, जो हम लोग जैसे स्टूडियो खोल करके इन कुत्तों को चार हजार रुपये के वजह से गवा देते हैं, या सपोर्ट में गवा दो या पैसे के लालच में गवा दो। तो ये मत सोचो कि तुम दो हजार और चार हजार स्टूडियो वाले लोग अश्लील गाना परोस करके गवा दिए तो तुम्हें लगता है कि तुम बहुत बड़ा दौलतमंद हो गए। या आने वाले नस्ल को तुम बर्बाद कर रहे हो। आने वाले लोग भोजपुरी के नाम से नफरत करने लगेंगे। भोजपुरी जानने वाले, सुनने वाले, गाने वाले जैसे सुनेंगे, तुम्हें प्रशासन डंडा लेकर के दौड़ाएगी रात में, लिखने वाले तुम्हें गाली दिया जाएगा। आज देखो कि कितनी तुम्हारी थाने कितनी तौहीनी हो रही है कि तुम खुद अपने में उलझ पड़े हो। हम संगठन बनाए हैं कि असामाजिक तत्वों से निपटेंगे, हम संगठन बनाए हैं कलाकार को सम्मान दिलाएंगे, हम संगठन बनाए हैं कलाकार को हक और अधिकार दिलाएंगे, हम संगठन बनाए हैं कलाकार को रोजगार दिलाएंगे। लेकिन तुम जैसे कुत्तों के वजह से आज मुझे अपने घर की लड़ाई में ऐसा एक्शन, ऐसा वक्तव्य को बकना पड़ रहा है, बोलना पड़ रहा है। मैं नहीं चाह रहा था कि इन सब मामलों में पढ़ूं, क्योंकि संगठन जब मजबूत होगी ना, तो संगठन के गार्जियन जब बन जाएंगे तो खुद ब खुद तुम जैसे कुत्ते सुधर जाएंगे। लेकिन मैं सभी आ, सभी लोगों से आग्रह रखता हूं, भाई जितने भी लोग आप जुड़े हैं हमारे साथ, मैं सबका नाम एक पारा पारी कैसे ले सकता हूं। रमेश विष्णु प्रकाश, रमेश तिवारी जी हैं, जो भी हैं, जैसे भी लिख रहे हैं, मैं सबको मैं नहीं करते हैं। गोलू पांडे जी, आंदोलन शुरू हो गया। बिल्कुल गोलू पांडे जी, मैंने बोल दिया कि मोहम्मद Akhlaq Khan के शरीर को तुम मिटा सकते हो, व्यक्तिगत Akhlaq Khan के इरादा को, Akhlaq Khan के सोच को, Akhlaq Khan ने जो नाम जन्म दे दिया राष्ट्रीय कलाकार महासंघ, और उसका जो स्लोगन मैंने तीन लाइन लिख दिया कि कलाकार को सम्मान, कलाकार को हक और अधिकार, कलाकार को रोजगार, ये स्लोगन को तुम नहीं मिटा पाओगे। Akhlaq Khan की सांस को तुम बंद कर सकते हो कुछ क्षणों के लिए, शरीर को मिटा दोगे, लेकिन मैंने बोल दिया कि गोलू पांडे जैसा Akhlaq को जन्म इस राष्ट्रीय कलाकार महासंघ ने दे दिया, रमेश तिवारी जैसा भाई को जन्म दे दिया, बोकारो से हमारे मनबोध मिश्रा जैसे लोगों को जन्म दे दिया, झारखंड पलामू से विजय बवाली जैसे लोगों को जन्म दे दिया। ऐसे ऐसे लोगों को Akhlaq Khan ने इस मुहिम से जोड़ दिया। मनोज सोनी जैसे लोगों को जन्म दे दिया छत्तीसगढ़ से, गोपाल राय जैसे लोगों को छत्तीसगढ़ से जन्म दे दिया। इस मुहिम में तुम अब नहीं मिटा सकते हो, हमारे शरीर को ख़त्म कर सकते हो, लेकिन ये सोच को ख़त्म नहीं कर सकते हो, याद रखना। और इस मुहिम में जो जो भी आप आना चाहते हैं, हम आपसे दौलत नहीं मांगते हैं, हम आपसे सिर्फ आपका सहयोग, समर्थन मांगते हैं। आप इस मुहिम में आप अपना नंबर, आप अपना एड्रेस, अपनी बात को लिखिए, ये सारा स्क्रीनशॉट निकलेगा, प्रिंट होगा। प्रिंट होने के बाद ये सारा लगा करके मैं केस करने जा रहा हूँ। मैं केस अश्लीलता के खिलाफ और कड़ी कानून बनाने की सरकार से मांग करने जा रहा हूँ। जब आपका समर्थन होगा कि हाँ इस पर कड़ा कानून बनना चाहिए, इस हर एल्बम के गानों पर सेंसर लगना चाहिए, इस पे कानून बनना चाहिए, और जो अश्लील रिलीज करेगा जो चैनल, उसके मालिक पे एफआईआर होना चाहिए, तो ऐसे भी हम करेंगे। वो कानून आप स्वतंत्र हैं, आप मेरे ऊपर भी कर सकते हैं, वो तो मैं करूंगा ही, लेकिन ये स्पेशल कोर्ट और स्पेशल कानून बनेगा इन कुत्तों के लिए जो हमारे समाज को गंदी गाली दे दे कर करके भोजपुरी भाषा के माध्यम से हमारे समाज को बदनाम और बर्बाद कर रहा है, खास करके कलाकार जगत को।
ऐसे ऐसे कुत्ते हरामी लोगों के साथ ऐसा निपटना पड़ेगा। आज तक मैंने इत, इतना गंदा लहजा, लहजा इतनी गंदी जुबान मैंने कभी नहीं लाइव आकर के कभी बोला। मैं पॉलिटिक्स भी करता हूँ, मैं भी मैं भी खिलाफत बोलता हूँ, सरकार की निंदा करता हूँ, सरकार से लड़ता हूँ, वो मैटर अलग है मेरे भाई। राजनीति अलग चीज़ होती है, लेकिन ये हमारे पापी पेट का सवाल है। हम जीते हैं, हम मरते हैं, हम खाते हैं, दुनिया में नाम शौकत शोहरत सब चीज़ है हमारी भोजपुरी संगीत से। आज मुझे तकलीफ इस बात से हुआ कि हाय रे भोजपुरी गाने वाले, और अभी तक कोई मुंह तक नहीं खोल रहे हैं। मनोज तिवारी जी, Ravi Kishan जी, कि कहीं ना कहीं इन सबका अपने भोजपुरी भाषा में योगदान भी है अश्लीलता में, ऐसी बात नहीं है। विनय बिहारी जी भी हैं, ऐसा नहीं कि उनकी योगदान अश्लीलता में नहीं है। पवन जी भी हैं, ऐसी नहीं है, लेकिन पहले था। अब जो तीन दो तीन दो साल तो ऐसा हो गया है कि बीच में बहुत लोग ये किए, कुछ लोग आंदोलन किए, दिल्ली तक गए, आरा से मेरे भाई लोग अश्लीलता के खिलाफ, तो कुछ ब्रेक हुआ। लेकिन ये तो ऐसा समझ लिया जैसे कि भोजपुरी गजरा मुरई है कोई भी। आज यही इन कुत्तों के वजह से आठवीं सूची में भोजपुरी शामिल नहीं हो पा रहा है। कैसे होगा? किस विषय पे आप बात करेंगे कोर्ट में जाकर के, किस विषय पे पार्लियामेंट पे आपकी आवाज उठेगी कि भोजपुरी गाने वाले अश्लील गाते हैं उन्हीं को हम आठवीं सूची में शामिल कर दें? इस पे मिल जाएगा आपको आठवीं सूची। तो इसलिए मैं दोस्त, जितने लोग आप हमें देख रहे हैं, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इनवाइट करें, ये मेरी बाइट को पहुँचाएं और इतना शेयर करें कि वो कुत्ते तक भी जाए। तूफानी लाल यादव पर एक नहीं अनेक राज्य से मैं केस कराने जा रहा हूँ, अनेक राज्य से। और आप लोग अपनी सहमति देना चाहते हैं, या पक्ष में या विपक्ष में, दोनों बात लिखें। ऐसा नहीं कि मैं पक्ष वाला को ही बोल रहा हूँ। अगर मेरी बात से किसी को तकलीफ है, तूफानी लाल यादव के पक्ष में अगर आप हैं तो अपनी सफाई आप लिख सकते हैं, आप लिखिए, वो भी मैं पेश करूंगा कि कितने लोग सफाई दे रहे हैं और कितने लोग उनके साथ हैं और कितने लोग भोजपुरी की अश्लीलता को मिटाने वाले के खिलाफ में हैं। ये भोजपुरी की को मिटाने का ये लोग षड्यंत्र रच रहा है, ये लोग गंदा गंदा गाली दे रहा है, मॉडल वैसे ही यूज कर रहा है, जहां तहां जा रहा है, लड़कियों पर प्रशोषण कर रहा है। क्या ये गलत है? अब मैं कुछ भाइयों का जो सामने दिख रहे हैं नाम, मैं आप लोग के कमेंट पढ़ रहा हूँ, देख रहा हूँ। अब थोड़ा सा आपको भी बता दूँ। रोहित राज, बिल्कुल होना चाहिए अश्लील गाना बंद, thank you. Golu Pandey ji, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev Golu, अश्लील मुक्त भोजपुरी। सुभाष बॉस कैसे हैं? अच्छा हूँ सुभाष जी। बाबा म्यूजिक वर्ल्ड जरूर।
नवलेश यादव, अंतरा सिंह प्रियंका बहुत ही अश्लील गाना गाती है, बिल्कुल गाई है, उनको भी मैं बोल रहा हूँ कि जस करनी तसबूक भी आता, कर्म किया आप क्यों पछताता। आज कहीं ना कहीं उनका इसमें इसमें श्रेय है, ऐसा नहीं कि मैं नहीं कह रहा हूँ, उनका है। लेकिन ये किसी को व्यक्तिगत अगर आपको गाली देनी थी नवलेश जी, तो आपको गाली पर्सनल फोन करके देते, उनसे झगड़ा करते, उनको मारपीट करते जाते। लेकिन आप गीत संगीत, वही भोजपुरी भाषा को लेकर के आप गीत संगीत में किसी की को एकदम ओपन गाली दो, बताइए। मैं वो शब्द को अपने मुंह से नहीं बोल सकता जो आप लोग सुने होंगे, कितना गंदा शब्द है। क्या ऐसे कहीं गीत संगीत से होता है? नवलेश यादव हम आपके साथ हैं भैया, thank you Navi Navlesh जी। उसके बाद आप हैं अजीत आनंद जी, जी नमस्कार, वाह thank you Ajit भाई। मैं आपसे बात करने वाला था, गोलू जी से भी बात हो रही थी तो गोलू जी बोला, हमने कहा अरे अजीत भाई हमारे बड़ी पुराने मित्र हैं भाई, गोलू तो भी बेचारा लड़का है, नया नया है, तो सब जानकारी थोड़ी है कि अखलाक भैया का कहाँ कहाँ किनसे क्या संबंध है। लेकिन मेरा छोटा भाई गोलू पांडे, ये जब से हमारी बात से सहमत है, जब से मैं बिरला कॉलोनी पटना में आया तब से ये जान रहे हैं अजीत भाई। लेकिन हम बताया गोलू को कि अरे अजीत भाई से हमारी बात हो चुकी है, अजीत भाई लोग सब लोग अपने साथ हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अजीत आनंद जी आपका हार्दिक इस्तकबाल। और इन लोग पे रियल में मैं कम से कम तो पांच राज्य से तो ज़रूर इस पे केस करवाऊंगा। कल से ये मुहिम चालू हो गया। और आप लोगों से आग्रह करूंगा कि आप लोग अपनी अपनी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें आप अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर, ताकि हम वो हमको सहयोगी हो, उससे हमको सहयोग मिले कि हम कोर्ट में पेश कर सकें, ताकि हमारे साथ कितने लोग इस चीज़ मुहिम में हैं। सिर्फ देखिए बोलने से नहीं होता है, अकेले कुछ करने से नहीं होता है, जब तक कि जनादेश ना हो। जनादेश अगर हम कलाकारों का अगर आपका हमारा मेरे पास रहेगा और वो पेपर जब मैं वहाँ पेश करूँगा तो सारे चैनल वाले, सारे टीवी वाले इस चीज़ पे अमल करेंगे, गवर्नमेंट अमल करेगी कि हम क्या मांग कर रहे हैं, कड़ा कानून बनाने की मांग कर रहे हैं। रंजीत यादव जी आप आप जागे महाशय। रंजीत यादव जी आप जाके एमडी Akhlaq Khan डालिए, सी एच फिल्म पे जाइए। आज मैं नहीं जागा हूँ, तब आप हमको नहीं जान रहे, पता नहीं कौन रंजीत यादव जी हैं, लेकिन चलिए आप देख रहे हैं, आपका नमस्कार, सलाम है, प्रणाम है। रंजीत यादव जी आज नहीं, ये Akhlaq Khan चैलेंज आज से नहीं, बल्कि आप देख लीजिए मेरा जा करके कि कब मैं डाला हूँ यूट्यूब पे और अपने वीडियो से भगाया हूँ। ये आज नहीं है, शुरुआत से है। मैं आप मेरी विस्तारांत अगर जानना चाहिएगा तो आ जाएगा, समझ में आ जाएगा आपको, यूट्यूब पे जा करके देख लीजिए, ये डाला हुआ है, साक्षात प्रमाण है। फेसबुक पे जाइए, बैकग्राउंड में खोजिएगा, मिल जाएगा हमारा। ये आज हम नहीं जागे, पहले से जगे हुए हैं वहाँ से।
राजा बाबू हम लोग आपके साथ हैं, thank you. Ajit आनंद मेरे भाई, आकाश से राही बिल्कुल कीजिए। रंजीत यादव इतने दिनों से आप सो रहे थे। नहीं रंजीत जी, चलिए मैं आपको जवाब दे दिया, सो नहीं, मैं जगा हुआ हूँ इतने दिनों से नहीं। आप इस मुहिम में नहीं आइए, कोई बात नहीं है। अगर आप अपनी राय कुछ देना चाहते हैं इस विषय पे, कोई कानून या कुछ बात अपनी वक्तव्य, तो वो लिखिए, ये मत लिखिए कि कौन सोया था कौन जगह था, आपको जानकारी नहीं है। राजा बाबू बिल्कुल। शिव कुमार बिक्कू जय हो एक लाख भैया, thank you Shiv Kumar. Rahul Kumar Bhola भैया आप कुछ कर सकते हैं, जरूर बाबू, कोशिश हमारी है लेकिन आप लोगों का समर्थन चाहिए। राहुल कुमार भोला पहले ये बताइए, पूछिए, आगे आपका कमेंट देखेंगे। Nice nice nice. Golu Munna Kumar thank you भाई जिन्हें है। राहुल कुमार भोला नंबर कहाँ है भैया? अबाउट जाइए राहुल कुमार भोला जी, मेरे अबाउट में जाइएगा, आपको मिल जाएगा नंबर। यूट्यूब पे जा कर के लिएगा एम डी Akhlaq Khan, उसमें भी मिल जाएगा नंबर। कोई भी वीडियो के नीचे देखिएगा नंबर मिल जाएगा। सिंगर सोनू बाबू कहाँ है भैया? पटना में है बाबू, गर्मी से गाड़ी में बैठ करके आप लोगों से बात कर रहे हैं। गोलू पांडे जी, सिंगर सोनू बाबू, क्या हुआ भैया जी? सोनू बाबू आपको पता नहीं है कि तूफानी लाल यादव ने किस टाइप के गीत गाए हैं, यूट्यूब पे डालिए। अंतरा सिंह प्रियंका को गाली दे रहे हैं अश्लील गीत गा कर करके किसी, अरे ठीक है आपको व्यक्तिगत दुश्मनी है आप निभाइए, लेकिन आप भोजपुरी गाना में गा करके आपको मिला है व्यक्तिगत दुश्मनी निकालने के लिए। इससे हमारी भोजपुरी पूरी देश में बदनाम हो गई। हर टीवी पे डिबेट चल रहा है, आप देखिए, टीवी देखिए, न्यूज़ देखिए। Subhash Kumar right, singer Neeraj Bhardwaj जय हो भैया की, thank you Neeraj Neeraj Bawaria thank you, जय भोजपुरी। विष्णु प्रकाश तिवारी एकदम भैया साथ हैं हम, thank you. चंद लोगों की वजह से पूरा भोजपुरी बदनाम है, बिल्कुल हो रहा है। मदन यादव जी जुड़ गए हैं सीतामढ़ी से। मुकेश कुमार अकेला, good thinking, thank you Mukesh ji. Raja Babu, Naushad Alam बहुत खूब भैया, मेरा दुआ आपके साथ है, thank you. Sandeep Baba anchor, आज आपको सैल्यूट है श्रीमान, thank you Sandeep ji. Guddu लगता है आप अभी भोजपुरी अश्लील पे हमारा ये सुने, ये लगा कि मैं कितनी बार लाइव आ चुका हूँ। मैं बोला हूँ, मैं तो ओपन बोलता हूँ कि जिसको भी कहीं अगर भोजपुरी गवा रहा है, हमको गलती से उसका वीडियो बना करके उस, उस स्टूडियो का नाम बता देना, थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा पहुँचने में, थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा, रिकॉर्ड करते करते मारूंगा घूस करके, चाहे किसी का भी स्टूडियो हो।
अपने बंदे भेजूंगा, चाहे अड़तीसों जिला में कहीं भी स्टूडियो हो, आप एक बार खाली हमको उस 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 चीज़ का बता देना। रियल में अगर पकड़ा गया या दिखा दो लाइव करके, किसी तरह वीडियो कॉलिंग करके दिखा दो, प्रमाण दे दो, फिर देखो फिर मज़ा कैसे आता है। गुड्डू गलमर <clears throat> भैया, बाबा म्यूजिक वर्ल्ड जरूर भैया। नीरज राकेश कुमार सिंह आई सपोर्ट, मैं सपोर्ट करूंगा, थैंक यू राकेश जी। राकेश कुमार सिंह, बंद होना चाहिए ये सब, बिल्कुल सही बात है। धनंजय मोदी जी, अश्लील गाना बंद होना चाहिए, थैंक यू धनंजय जी। जय हिंद भाई, जय हिंद। अश्लील गाना बिल्कुल बंद होना चाहिए। वसीम आलम खेसारी भैया का नंबर मिलेगा? मिल जाएगा, मैं सेंड कर दूंगा आपको। विद्यानंद कुमार बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं भैया, थैंक यू. देव कुमार संगम जी, जरूरी है सर, अश्लील हटना चाहिए। गुड्डू हलचल Bhojpuri सिंगर, thank thanks भैया, गुड्डू हलचल भी जुड़ गए हैं, थैंक यू गुड्डू। बहुत दिन के बाद अरवल से गुड्डू हलचल ना करा देना है पत्रकारों ने आपको खुद खुद पत्रकार उस छाप देंगे। ये जब जब तक ये नहीं इन लोगों पे ऐसा होगा ना, ये लोगों को सजाए छोड़ो ना, ये लोग बेल लेंगे, ठीक है। इनको इतना जगह केस बिल लेते हैं, इनको लाइफ एक एक लेगा सके इन लोगों के करने का कुछ की जरूरत नहीं, मात्र सौ में बर्बाद करेंगे, मात्र सौ रुपये में केस करना होगा, ये लोग भी करेगा, संगठन निपटेगा इस केस का, चिंता की बात नहीं है। मैं जेल जाने के लिए तैयार हूँ। अगर इस मुहिम में अश्लीलता के खिलाफ, ऐसे ऐसे कुत्तों के खिलाफ अगर Akhlaq Khan को लड़ना पड़े, जेल जाना पड़े, हत्या भी मेरी अगर हो जाए तो कोई गम नहीं है। ये समाज के लिए, अपनी भोजपुरी भाषा के लिए, गीत संगीत के लिए, समाज से आज हम बात करें कुर्सती की हत्या बचाने के लिए, अगर इन अगर दो चार भागेंगे, इलेक्शन करा लीजिए, लड़ लीजिए, इलेक्शन हमारा फिर से दोबारा होने वाला। अठारह बारह दो हजार अठारह को राष्ट्रीय कलाकार महासंघ का मैंने स्थापना किया, फेसबुक पे पेज बनाया, Website है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किए, फिर देना चाहते तो दीजिए, फ्री में आते फिर मत दीजिए, लेकिन आने वाले समय के लिए, अपने बाल बच्चों के लिए, अपने भविष्य के लिए आने वाले शेयर कीजिए, लोग जुड़ जाइए, लोगों पर जाइए। कुछ लोग संगम जी हैं, होनी चाहिए। हाँ।
होगा जितने हरीश जी गीत उसको सब पे बैन लगे। हम तो बोल ही रहे हैं अपने यहाँ।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.